Hi guys, my name is Nitish and you're welcome to my YouTube channel. So we are continuing with our NLP playlist. Uh, this is lecture 6 और आज के लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक uh, जिसका नाम है text classification. ठीक है, text classification क्या होता है गेस आपको ऑलरेडी पता है कि अगर आपको एक टेक्स्ट दिया जाए तो आपको क्लासीफाई करना है कि वो किस कैटेगरी में uh, आके गिरेगा। ठीक है, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे NLP applications इसके ऊपर बेस्ड होते हैं, तो इसको मैं दो पार्ट्स में कवर करूँगा। आ, मैं डिटेल वीडियो में बताऊंगा, बट पहला पार्ट Machine Learning बेस्ड होगा और जो उसका बाद वाला पार्ट है वो डीप लर्निंग बेस्ड होगा, और वो मैं तब कवर करूंगा जब मैं डीप लर्निंग पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, सो वीडियो स्टार्ट करने के पहले एक रिक्वेस्ट है। uh, जैसा कि आप लोग ऑलरेडी देख रहे हो, कोविड फिर से फैल रहा है, तो it's a request कि प्लीज़ बी केयरफुल, हम सभी को रहना पड़ेगा। ठीक है, and that's it, I guess इतना ही बोलना था मुझे। Now let's start the video.
So guys, ये जो पूरा वीडियो है text classification के ऊपर, इसको मैं दो पार्ट्स में बनाऊंगा। ठीक है, ये फर्स्ट पार्ट है जो आप देख रहे हो, और इसके बाद there will be a second part. उसका रीजन ये है कि text classification जो होता है NLP में, ऑब्वियसली NLP में ही होगा text classification, वो दो तरीके से होता है, दो अप्रोचेस यूज किए जाते हैं, हम थोड़ी देर के बाद डिस्कस करेंगे। बट uh, वो दो अप्रोचेस हैं, Machine Learning और डीप लर्निंग। ठीक है, सो ये जो वीडियो है इसमें मैं पूरा Machine Learning वाला अप्रोच आपको uh, बताऊंगा, और जो इसके बाद वाला वीडियो है उसमें मैं डीप लर्निंग वाला अप्रोच बताऊंगा। अब सिंस मैंने अभी तक अपने चैनल पे डीप लर्निंग के वीडियोस नहीं डाले हैं प्रॉपरली, सो मेरा प्लान है कि ये जो डीप लर्निंग वाला वीडियो है ऑन text classification, इसको मैं डीप लर्निंग पढ़ाने के बाद डालूंगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, ऑल्दो मैं आपको फिर भी एक हाई लेवल ओवरव्यू प्रोवाइड कर दूंगा कि क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, और अगर आप चाहो तो आपको ऑनलाइन बहुत सारे रेफरेंसेस मिल जाएंगे जहां से आप स्टडी कर सकते हो, बट अगर आपको मेरा ही वीडियो देखना है तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। ठीक है, एनीवेज, अगर आप प्लान ऑफ अटैक का बात करो कि इस वीडियो को हम लोग कैसे अप्रोच कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि text classification होता क्या है। ठीक है, एग्जैक्टली किस चीज को बोला जाता है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, आ, किन जगहों पे यूज होता है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि text classification करने के लिए जो ओवरऑल पाइपलाइन है वो क्या है और उसको कैसे अप्रोच करना है। उसके बाद हम देखेंगे अलग-अलग अप्रोचेस जो मैंने अभी आपको बताया, Machine Learning और डीप लर्निंग, और उसके अंडर क्या-क्या आता है। उसके बाद फिर हम लोग Machine Learning वाले जितने भी अप्रोचेस हैं हम लोग वो स्टडी करेंगे। ठीक है, उसके बाद लास्ट में मैं दो चीजें आपको और बताऊंगा। फर्स्ट मैं आपको बताऊंगा कि जो आपने मॉडल्स बनाए होंगे उनको इंटरप्रेट कैसे किया जाता है, मतलब उनका आउटपुट को एनालाइज कैसे किया जाता है। और सेकंड मैं आपको एंड में कुछ प्रैक्टिकल एडवाइस दूंगा जो मैंने ओवर द इयर्स सीखा है अलग अलग प्रोजेक्ट्स बना के, और उस एडवाइस को फॉलो करने पे आप थोड़ा बेटर टेक्स्ट क्लासिफिकेशन कर पाओगे, ठीक है। So that's it for the plan of attack. आपको ऑलरेडी टॉपिक्स आई गेस यहाँ पे दिख ही रहे हैं, मैंने ऑलरेडी प्लान कर रखे हैं। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले with this topic, what is text classification. So guys, text classification के पहले लेट्स टॉक अबाउट क्लासिफिकेशन। अगर आपने थोड़ा भी Machine Learning पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि classification is a type of supervised machine learning task, जहां पर आपका काम होता है कि बेस्ड ऑन गिवन डेटा आपको आ, किसी भी इनपुट डेटा को किसी क्लास में डालना होता है, ठीक है। आ, जैसे कि एक एग्जांपल है कि बेस्ड ऑन आज का पूरा मौसम आपको ये बताना है कि आज बारिश होगी या नहीं होगी। This is a classification task, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन अलग अलग टाइप के डेटा पे हो सकता है। It can be on normal tabular data, जो शायद आपने कभी ना कभी किया होगा। It could be on image data, कि गिवन एक इमेज है, आपको बताना है कि उसमें डॉग है या कैट है। And it can also be on textual data, ठीक है। uh, जो textual data पे होता है क्लासिफिकेशन, उसी को आप टेक्स्ट क्लासिफिकेशन बोलते हो, ऑब्वियस बात है। एग्जाम्पल्स uh, बहुत सारे हैं। ईमेल spam classification, ईमेल का कंटेंट रीड करके आपको प्रिडिक्ट करना है कि वो ईमेल स्पैम है या स्पैम नहीं है, ठीक है। sentiment analysis, किसी मूवी का रिव्यू पढ़ के आपको प्रिडिक्ट करना है कि सेंटिमेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। और भी बहुत सारा हो सकता है। आ, आपके कस्टमर का मैसेज पढ़ के आपको ये बताना है कि वो सेल्स के लिए क्वेरी कर रहा है या फिर सपोर्ट के लिए क्वेरी कर रहा है, ठीक है। तो that is what text classification is. It is a supervised machine learning task जहां पे आपको गिवन इनपुट को किसी क्लास में डालना होता है और जो डेटा पॉइंट है वो टेक्सचुअल है। टेक्सचुअल का मतलब एक सिंगल वर्ड भी हो सकता है, सेंटेंस भी हो सकता है, पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट भी हो सकता है, इट डिपेंड्स, ठीक है। अगर आप बात करो टाइप्स ऑफ टेक्स्ट क्लासिफिकेशन का, तो there are three types. The first type is binary classification. So binary classification का एग्जांपल है ईमेल स्पैम क्लासिफायर। या तो ईमेल स्पैम होगा या तो नहीं होगा, कोई और क्लासेस नहीं है, there are only two classes, ठीक है। सेकंड होता है मल्टी क्लास, कि एक आपने न्यूज आर्टिकल पढ़ा और उसको आ, उसके जॉनर में डालना है या उसके कैटेगरी में डालना है। तो कैटेगरीज एंटरटेनमेंट हो सकती है या फिर स्पोर्ट्स हो सकती है या फिर बिजनेस, पॉलिटिक्स, कुछ भी हो सकता है। तो इसको बोला जाता है मल्टी क्लास, जहाँ पे दो से ज्यादा क्लासेस होते हैं। और थर्ड होता है मल्टी लेबल।
मल्टी लेबल में क्या होता है कि आपका इनपुट के लिए मल्टीपल आउटपुट्स हो सकते हैं। जैसे कि फिर से ये न्यूज वाला एग्जांपल ले लो, तो एक particular news can come under multiple classes. जैसे एक सिंगल न्यूज स्पोर्ट्स में भी आ सकता है, क्रिकेट में भी आ सकता है और सचिन में भी आ सकता है, ठीक है। तो यही तीन टाइप्स होते हैं, बाइनरी, मल्टी क्लास, मल्टी लेबल। ज्यादातर आपको जो मिलेगा वो होगा बाइनरी और मल्टी क्लास, बट हो सकता है कभी आपको मल्टी लेबल के साथ भी काम करना पड़े, ठीक है। अब text classification एक ऐसी चीज है जो NLP में शायद सबसे ज्यादा यूज होती है, ठीक है। और इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि इसका अंडरलाइंग जो लॉजिक है वो अक्रॉस डोमेन बहुत यूजफुल है, उसका लॉजिक बहुत सिमिलर है और आप अलग-अलग डोमेन्स में उस सेम लॉजिक को अप्लाई करके बहुत डिफरेंट टाइप के टास्क अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो वही हम देखते हैं। What we will do is कि uh, हम लोग कुछ एप्लीकेशंस देखेंगे text classification का। सो, अगर आप एप्लीकेशंस की बात करो तो सबसे पहला एप्लीकेशन तो ईमेल स्पैम classification ही है गाइस। NLP में जब text uh, classification का बात स्टार्ट हुआ तो this was the first application जो सबसे पहले लोगों ने बनाया uh, कि एक ईमेल का कंटेंट पढ़ के आपको फिगर आउट करना है कि वो ईमेल स्पैम है या स्पैम नहीं है, ठीक है। तो ये filtering is one of the earliest applications of text classification. इसके अलावा अगर आप बात करो तो भी बहुत सारे हैं। कस्टमर सपोर्ट में आजकल बहुत यूज होता है। मैं आपको एक सिनेरियो बताता हूँ। सो आजकल क्या होता है कि अगर किसी कस्टमर को किसी ब्रांड के साथ कोई प्रॉब्लम है तो वो लोग डायरेक्टली ट्वीट कर देते हैं या फिर एनीवेज uh, कुछ भी ट्वीट कर देते हैं। अब हजारों के नंबर में ये ट्वीट्स आते होंगे डेली बेसिस पे। लेट्स से हम स्विगी में काम करते हैं तो हम ऐसा नहीं कर सकते कि हम हर ट्वीट को रिस्पॉन्ड करें, ठीक है। तो we need to have a system जो ट्वीट का कंटेंट पढ़ के ये डिसाइड कर पाए कि किस ट्वीट का जवाब देना चाहिए, किस ट्वीट का जवाब नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो अगर कोई ट्वीट लगेगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है और वो प्रॉब्लम कस्टमर का सॉल्व करना चाहिए तो you have to respond to that tweet. तो कस्टमर सपोर्ट में बहुत यूज होता है। ऑल्सो uh, बहुत लोग ईमेल करते हैं तो ईमेल का कंटेंट पढ़ के डिसाइड करना कि uh, वो जो ईमेल है वो सेल्स के लिए uh, आया हुआ है या फिर सपोर्ट के लिए आया हुआ है, और अगर सेल्स के लिए आया हुआ है तो उसको सेल्स टीम को फॉरवर्ड कर दिया, अगर वो सपोर्ट के लिए आया हुआ है तो सपोर्ट टीम को फॉरवर्ड कर दिया। तो इस तरह का बहुत काम चलता है और इस पूरी चीज के लिए आप text classification को ही यूज करते हो एज द अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी, ठीक है। एक और अच्छा एग्जाम्पल है sentiment analysis.
सो टेक्स्ट का कंटेंट रीड आउट करके ये पता करना कि सेंटिमेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। तो ई कॉमर्स में इसका बहुत यूज होता है। ई कॉमर्स आज की डेट में बहुत बूमिंग है। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसी वेबसाइट पे लाखों लोग सामान खरीदते हैं और साथ ही साथ अपना रिव्यू देते हैं, ठीक है। तो किसी भी ब्रांड के लिए पॉसिबल नहीं है कि लाखों रिव्यूज पढ़ के डिसाइड करे कि प्रोडक्ट का सेंटिमेंट कैसा है। तो वहां पे आप sentiment analysis टाइप का टूल यूज करते हो जो वन गो में आ, बता देता है कि लाखों लोगों में like seventy percent people are liking the product और eighty percent people are liking the product, ठीक है। तो अगेन इसका भी जो अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी है वो text classification है। किसी भी फॉर्म में अगर आप sentiment analysis कर रहे हो, इंटरनली आप text classification ही कर रहे हो, ठीक है। Next is language detection. So अगर आपने कभी गूगल ट्रांसलेट जैसा टूल यूज किया होगा जिसका काम होता है एक लैंग्वेज के सेंटेंस को दूसरे लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना, तो वहां पे ट्रांसलेशन के पहले you have to detect कि कौन सा लैंग्वेज है एज इनपुट, ठीक है। जैसे let's say मैंने हिंदी में बोल दिया कि मुझे दिल्ली जाना है, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करो, तो पहले गूगल ट्रांसलेट को ये पता करना पड़ेगा कि मैंने कौन से लैंग्वेज में इनपुट दिया है, ठीक है। तो ये भी एक text classification टास्क है। आ, पहले आप टेक्स्ट क्लासिफाई करते हो कि कौन से लैंग्वेज में और फिर आप उसको ट्रांसलेट करते हो, ठीक है। लास्टली फेक न्यूज डिटेक्शन में आज की डेट में बहुत यूज हो रहा है। जैसे ही सोशल मीडिया आ गया है बहुत सारे लोग इसका गलत यूज कर रहे हैं, फेक न्यूज फैला रहे हैं। तो व्हाट्सएप जैसी कंपनी हो गई या फेसबुक जैसी कंपनी हो गई, they actively they are doing this कि वो लोग फेक न्यूज डिटेक्शन करते हैं, पोस्ट uh, कौन से फेक है, न्यूज कौन सा फेक है, ये पता करते हैं और उसको लेबल कर देते हैं, ठीक है। तो ये भी एक text classification का ही एग्जाम्पल है। ऑल्सो अगर आप कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है तो आप नहीं चाहोगे कि आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कोई भी यूजर वल्गर कंटेंट लिखे, तो अगर कोई लिख रहा है तो पहले से ही डिटेक्ट कर लो कि उसमें वल्गैरिटी है और उसको हटा देना। This also comes under text classification. So आप देख सकते हो कि text classification एक ऐसी चीज है जिसको आप बहुत अलग-अलग डोमेन्स में, बहुत अलग-अलग टाइप के एप्लीकेशंस में यूज कर सकते हो। But the beauty of this thing is कि इसका जो अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट है वो बहुत सिंपल है और इसीलिए इतने अलग-अलग एप्लीकेशंस को भी आप बहुत इजीली एक सिंगल तरीके से सॉल्व कर पा रहे हो, ठीक है। तो I guess आपको ये पूरी चीज समझ में आ गई। सो गाइज अब हमें थोड़ा बहुत आइडिया हो गया है रिगार्डिंग टेक्स्ट classification की क्या होता है, टाइप्स क्या है, एप्लीकेशंस क्या है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं टेक्स्ट classification करना, ठीक है। तो वो करने के पहले सबसे पहले आपको पाइपलाइन पता होना चाहिए। मैंने इस पूरे कोर्स में हर बार आपको बताया है कि आपके पास एक ओवरव्यू होना चाहिए uh, उन सारे स्टेप्स का जो आपको करने पड़ेंगे in order to achieve the goal, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा गोल इज टेक्स्ट classification. तो मैं आपको सीरीज ऑफ स्टेप्स बता रहा हूँ जो आपको करने पड़ते हैं in order to achieve text classification, ठीक है। सो ऑलरेडी हमने ये पाइपलाइन uh, पहले देखा है क्योंकि NLP में सबसे कॉमन पाइपलाइन टेक्स्ट classification का ही होता है। So it starts with data acquisition. आपको कहीं ना कहीं से डेटा लाना पड़ता है। सो, या तो वो डेटा आपको मिल जाता है कहीं से, या फिर आप किसी एपीआई से उठा के लाते हो, या पब्लिक डेटा सेट है, आ, कुछ भी करके आप डेटा सेट लेके आते हो। आ, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जो डेटा आप लाते हो वो क्लीन नहीं होता, तो आपको सबसे पहले क्या करना होता है, डेटा को प्रोसेस करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आता है नेक्स्ट चीज, टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग। इस पूरी चीज के ऊपर आ, मैंने एक पूरा लेक्चर बना रखा है। इनफैक्ट लेक्चर टू का नाम ही था टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग, जहाँ पे हमने बहुत सारे अलग अलग स्टेप्स कवर किए थे, लाइक लोअर केस कैसे किया जाता है, स्टेमिंग uh, कैसे किया जाता है, स्टॉप वर्ड्स कैसे हटाया जाता है, पंक्चुएशन मार्क्स कैसे हटाए जाते हैं, ये सारी चीजें हमने कवर की थी। वो आपको इस स्टेप में करनी होती है। The idea is to normalise your text so that आपका एल्गोरिदम सही से अप्लाई हो पाए, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, जिसको हम बोलते हैं टेक्स्ट वेक्टराइजेशन। मतलब अपने टेक्स्ट को नंबर में कन्वर्ट करना, ठीक है। इसके ऊपर भी मैंने पूरा एक वीडियो बना रखा है। यहाँ पे आपने techniques पढ़ी थी like bag of words, T F I D F, ngrams, word to vec etcetera, ठीक है। So the whole idea of this step is कि आप अपने टेक्स्ट को नंबर्स में कन्वर्ट करना चाहते हो, और ऐसा क्यों करना चाहते हो? बिकॉज आपको एंड में Machine Learning या डीप लर्निंग algorithms अप्लाई करने हैं, और वो सिर्फ न्यूमेरिकल डेटा के ऊपर ही पॉसिबल है, ठीक है। उसके बाद once you have numbers, now the next stage is modelling. Modelling का मतलब है कोई भी Machine Learning या फिर डीप लर्निंग एल्गोरिदम आप अप्लाई करते हो, ठीक है। Machine Learning में जो सबसे फेमस एल्गोरिदम है वो है नाइव बेज, ठीक है। और भी algorithms आप यूज करते हो लाइक रैंडम फॉरेस्ट हो गया, या एसवीएम हो गया, या लॉजिस्टिक रिग्रेशन हो गया, it depends on your data. Deep learning में आप आर एन एन्स अप्लाई करते हो, रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क, जिनका एक टाइप होता है L S T M, long short term मेमोरी। उसके बाद आप कभी-कभी सी एन एन भी अप्लाई करते हो और कुछ प्री ट्रेन्ड मॉडल्स होते हैं लाइक बर्ट, वो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो मॉडलिंग में ही आपका मेन काम होता है, आप, अ, पैटर्न्स खोजते हो अपने डेटा में और रिजल्ट्स निकालते हो, ठीक है। Once you are done with modelling you do evaluation. Evaluation, evaluation में आप कुछ मैट्रिक्स यूज करते हो, लाइक एक्यूरेसी स्कोर हो गया, या फिर प्रिसिजन एंड रिकॉल हो गया, या फिर कंफ्यूजन मैट्रिक्स हो गया, या फिर R O C A U C curve हो गया। इस तरह के मैट्रिक्स यूज करके आप क्या करते हो, आप ये फिगर आउट करने का ट्राई करते हो कि आपका एल्गोरिदम कितने सही से अप्लाई हुआ, ठीक है। वंस यू आर श्योर कि भाई सही है सब कुछ, अब आप क्या करते हो, आप, अ, इसको डिप्लॉय करते हो। डिप्लॉय करने का मतलब है आप अपने एग्जिस्टिंग Software में इस पूरे मॉडल को इंटीग्रेट करते हो और इसको किसी क्लाउड सर्विस पे लाइक ए डब्ल्यू एस उस पर डिप्लॉय कर देते हो, एज इन उसके ऊपर होस्ट कर देते हो, सो दैट, अ, आपके यूजर्स इसको यूज कर पाए, ठीक है। तो, अ, देखो, अब डेटा एक्विजिशन और टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग और टेक्स्ट वेक्टराइजेशन वाले स्टेप्स के ऊपर मैं ज्यादा काम नहीं करूंगा बिकॉज इसके ऊपर मैंने पहले से वीडियोस बना रखे हैं। इस वीडियो में हमारा मेन फोकस होगा मॉडलिंग, ठीक है, मतलब एल्गोरिदम अप्लाई करना और उसको इवैल्यूएट करना। ये दो चीजें हम लोग यहाँ पे करेंगे। हम लोग अलग-अलग टाइप्स देखेंगे और डिप्लॉय करने के ऊपर भी एक अलग वीडियो मैं लास्ट में बना दूंगा। सो इसके ऊपर हम लोग, हम लोग का ज्यादा फोकस नहीं रहेगा इस वीडियो में। सो इन शॉर्ट, इस वीडियो में हमारा जो मेन गोल रहेगा वो होंगे ये दो स्टेप्स, ठीक है। ऑल्दो हमें ये करना पड़ेगा, ये भी हम लोग थोड़ा बहुत करेंगे। डेटा हम मान लेंगे कि हमारे पास ऑलरेडी है, कैगल से हम लेके आ गए और हमारे पास ऑलरेडी है। थोड़ा सा टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग हम करेंगे, बहुत एक्सटेंसिव नहीं होगा। वेक्टराइजेशन करना मजबूरी है क्योंकि उसके बिना मॉडलिंग अप्लाई नहीं होगा, और मॉडलिंग और इवैल्यूएशन तो हमें करना ही है। डिप्लॉयमेंट आगे के टॉपिक्स में कवर हो जाएगा, ठीक है। सो ये पाइपलाइन हम लोग फॉलो करने वाले हैं for text classification. So guys, अभी हमने जस्ट देखा कि जो पाइपलाइन होता है टेक्स्ट classification का वो कैसा होता है। अब मैं आपको अलग-अलग अप्रोचेस बताता हूँ टेक्स्ट classification करने के। उसी पाइपलाइन में छोटे-छोटे चेंजेस करके आप अलग-अलग अप्रोचेस इंप्लीमेंट कर सकते हो टेक्स्ट classification का, ठीक है। सो ब्रॉडली मैं चार अलग अप्रोचेस दिखाऊंगा आपको। सो अगर मैं लिखूं what are the types और approaches, so the first one is heuristic approaches, ठीक है। The second one is using APIs, the third one is using ML approaches, and the last one is using deep learning approaches. So heuristic approaches का मतलब ये है कि आप कोई Machine Learning या फिर डीप लर्निंग एल्गोरिदम यूज नहीं कर रहे हो, आप खुद से कुछ जुगाड़ लगा रहे हो, ठीक है। मोस्टली ह्यूरिस्टिक अप्रोचेस आज के रेट में कोई इसलिए यूज करेगा क्योंकि उसके पास इनफ डेटा नहीं है। अगर डेटा नहीं है तो फिर आप मॉडल ट्रेन नहीं कर सकते, and that is why you can not implement machine learning और डीप लर्निंग। तो फिर ये Software Engineering का प्रॉब्लम बन जाता है। और क्या जुगाड़ किया जा सकता है इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था और थोड़ी देर के बाद अगले सेक्शन में भी मैं आपको बताऊंगा, बट या this can be one approach, ठीक है। सेकेंड अप्रोच इज कि आप बनी बनाई एपीआईज यूज कर लो। बहुत सारी कंपनीज हैं, गूगल, एडब्ल्यूएस, इसके अलावा भी बहुत सारी थर्ड पार्टी एपीआईज हैं जहां पे आप डायरेक्टली अपना टेक्स्ट भेजो और वो आपको रिजल्ट्स दे देंगे। आपको सोचने समझने की जरूरत नहीं है कि उन्होंने ये रिजल्ट कैसे निकाला, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है, इसके बारे में भी मैं आपको थोड़े और डिटेल में डिस्कस करूंगा मैं। The third approach is machine learning based approaches. अब यहाँ पे आप तीन चार तरीके की चीजें कर सकते हो। फर्स्ट, uh, आप टेक्स्ट वेक्टराइजेशन वाले स्टेप में चेंजेस ला सकते हो, और सेकंड आप मॉडलिंग वाले स्टेज में चेंजेस ला सकते हो। इन दो स्टेजेस में आप चेंजेस ला सकते हो। सो, uh, अगर आप टेक्स्ट वेक्टराइजेशन वाले स्टेप में चेंजेस करोगे तो आप बैग ऑफ वर्ड्स यूज कर सकते हो, या फिर आप एनग्राम्स यूज कर सकते हो, या फिर आप T F I D F use कर सकते हो। और अगर आप बात करो मॉडलिंग स्टेज में तो you can use different algorithms like naive Bayes या फिर रैंडम फॉरेस्ट या फिर एस वी एम, ठीक है। तो मैं आपको ये चीजें करके दिखाऊंगा आगे एक डेटा सेट के ऊपर। और इसके अलावा फिर एक कंप्लीटली अलग अप्रोच है कि आप Machine Learning यूज ना करके डीप लर्निंग यूज करो। डीप लर्निंग में आप या तो आर एन एन्स यूज करोगे, रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क, जिसमें आप सबसे ज्यादा जो यूज करते हो वो होता है एल एस टी एम, या फिर आप सी एन एन्स यूज करोगे, कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क, या फिर आप प्री ट्रेन्ड मॉडल्स यूज करोगे लाइक बर्ट, जो कि एक ट्रांसफॉर्मर है, ठीक है। तो मेरा प्लान ये है कि इस वीडियो में मैं आपको ये सब कुछ करके दिखाऊंगा और फिर इसी वीडियो का एक सेकेंड पार्ट होगा फ्यूचर में जहां पे मैं आपको ये डीप लर्निंग टेक्निक्स अप्लाई करके I will show you how to perform text classification, ठीक है। सो दैट्स द प्लान। इस वीडियो में we are going to do this much. So guys, let's start with the first approach, that is heuristic approach. Heuristic जैसा मैंने पहले भी बताया, मतलब जुगाड़ लगाना। सो जनरली आज की डेट में आप ह्यूरिस्टिक अप्रोचेस सिर्फ तभी यूज करते हो जब आपके पास इनफ डेटा नहीं होता, ठीक है। सो, uh, मान लो आप बहुत स्पेसिफिक किसी प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हो और आपके पास डेटा नहीं है, ठीक है, तो इन दैट केस आप कुछ जुगाड़ू चीजें करते हो, you don't use M L and D L algorithms. One, one simple example could be कि आप sentiment analysis कर रहे हो और आपका जो डोमेन है sentiment analysis का वो बहुत ही स्पेसिफिक है। लेट्स से आप कोई बहुत सीक्रेट गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हो जिसका टेक्स्ट बहुत ही रेयर है और इंटरनेट पे अवेलेबल नहीं है, तो आपने एक जुगाड़ लगाया कि rather than using a machine learning algorithm मैं अपना खुद का एल्गोरिदम बनाऊंगा, और एल्गोरिदम ये है कि, अ, मैं पता करूंगा कि टेक्स्ट के अंदर कितने पॉजिटिव वर्ड्स हैं और कितने नेगेटिव वर्ड्स हैं, और उनके रेशो से आई विल डिसाइड कि सेंटिमेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। या इस तरह का कुछ भी जुगाड़ आप लगाते हो, या हो सकता है कभी-कभी आप मल्टीपल जुगाड़ को साथ में लगाते हो, तो उसी को ह्यूरिस्टिक अप्रोचेस बोले जा, बोला जाता है। अ, ये पहले यूज होता था बहुत, अ, नाइनटीन एटीज़ में, जब, अ, machine learning, deep learning algorithms नहीं हुआ करते थे उतने, बट अब आज की रेट में जहां पर हमारे पास इतने पावरफुल algorithms हैं, अ, सिर्फ ह्यूरिस्टिक अप्रोच बहुत कम ही यूज किया जाता है। जैसा कि मैंने बोला, तभी यूज करोगे जब आपके पास डेटा ही ना हो मॉडल को ट्रेन करने के लिए, ठीक है। तो ये बस मैंने आपको बता दिया कि कभी-कभी ऐसा करना पड़ सकता है depending on your use case, ठीक है। Second approach is using existing API. So आज के रेट में बहुत सारी जो बड़ी कंपनीज हैं, अमेजॉन हो गया या गूगल हो गया, they have their own, uh, cloud platforms, और वो लोग कुछ, uh, रेडीमेड, uh, सिनेरियोज के लिए या फिर बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट सिनेरियोज के लिए they have built in solutions, ठीक है। उनका बोलना है कि आप खुद की डेवलपमेंट टीम क्यों रखोगे, आप डायरेक्टली हमारा एपीआई यूज कर लो, हमारा Software यूज कर लो, आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो let me show you one example, इससे आपको थोड़ा क्लियर होगा। तो जैसे कि ये एक वेबसाइट है N L P cloud dot I O, and यहाँ पर यू कैन सी कि बहुत अलग-अलग टाइप के आपके पास ए पी आईज अवेलेबल हैं। अ, जैसे कि क्लासिफिकेशन का अलग एपीआई है, चैटबॉट का अलग एपीआई है, ग्रामर कनेक्शन का अलग एपीआई है, हेडलाइन जनरेशन है, लैंग्वेज डिटेक्शन है, अ, नेम्ड एंटिटी रिकॉग्निशन है। तो मैंने यहाँ पर sentiment analysis वाला एपीआई आपको दिखा रहा हूँ मैं। So what you can do is you can just send your, uh, text, uh, here and it would give you the sentiment of the text. जैसे मैंने यहाँ पे भेजा NLP Cloud pro-, proposes a pathetic service, ठीक है, एनालाइज पे क्लिक किया and you can see it says negative है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, uh, मैं कोई मूवी लेता हूँ, लेट्स से स्पाइडरमैन हमने लिया, और what we will do is कि will go to IMDb, और IMDb से हम कोई रिव्यू उठाते हैं।
इस मूवी का एंड लेट्स ट्राई उसका आउटपुट क्या आ रहा है। सो, अगर मैं लेट्स से ये पहला ही उठाऊं, मैं कॉपी किया और इसको यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, एनालाइज पे क्लिक किया and it says positive, sorry negative है, which is not the case. एक काम करते हैं, ये वाला उठाते हैं। सी यहाँ पे 99% चांस है कि ये जो रिव्यू है ये पॉजिटिव है। तो ऑब्वियसली यू कैन सी कि बहुत बढ़िया तो अभी तक नहीं है। यहाँ से you can change the model. Currently you are using distil BERT which is a variation of BERT, but या मतलब मैं बस आपको दिखा रहा हूँ कि you can use these kind of APIs. Uh, अब इस तरह की एपीआईज का ऑब्वियसली जो पॉजिटिव साइड वो है वो ये है कि you don't have to develop a solution yourself, मतलब मेहनत बच रही है। और जो इसका कॉन है वो ये है कि कॉस्ट है इन एपीआईज को यूज करने का। तो आप हर बार जब इस एपीआई को हिट करोगे आपको कुछ पैसों में कॉस्ट देना पड़ता है। सो अगर आपकी कंपनी जिसके लिए आप काम कर रहे हो वो पैसे खर्चा करने के लिए रेडी है तो आप इस तरह की एपीआईज यूज कर सकते हो, या फिर आपको फिर सेकंड ऑप्शन है कि आपको खुद से सॉल्यूशंस बिल्ड करने पड़ेंगे, जो कि हम आगे देखेंगे। ठीक है, तो ये मैंने सिर्फ एक एपीआई दिखाया है, बट अगर आप चाहो तो you can go to AWS। AWS पे आपको एपीआईज मिल जाएंगी, और you can go to GCP, Google Cloud Platform, यहाँ पे भी आपको, अ, एपीआईज मिल जाएंगी नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग की। ठीक है, तो go explore, uh, but that's it. मतलब यहाँ पे और कुछ नहीं है ज्यादा पढ़ाने का। Uh, I am not going to show you कि how you write Python code and hit these APIs, वो किसी और वीडियो का टॉपिक है। यहाँ पे बस मुझे आपको बताना था कि ये भी एक पॉसिबल सोल्यूशन है, दैट्स वाई मैंने आपको एक एग्जांपल के थ्रू दिखा दिया। ठीक है, now let's move on to the machine learning वाला approach. So now guys let's start with the machine learning वाला अप्रोच। Uh, सबसे पहले हम लोग बैग ऑफ वर्ड्स यूज करेंगे हमारे पाइपलाइन में। सो, मैं एक डेटा सेट यूज कर रहा हूँ। uh, इस डेटा सेट का नाम है I M D B fifty K movie reviews. Uh, जैसा नाम है, uh, इसमें पचास हज़ार रिव्यूज़ हैं, uh, और उन रिव्यूज़ का सेंटिमेंट दिया हुआ है। और हमारा टास्क है कि एक नए रिव्यू के लिए we have to figure out कि उस रिव्यू का सेंटिमेंट वुड बी पॉजिटिव और नेगेटिव। ठीक है, सो, अ, अप्रोच बहुत सिंपल रहेगा। uh, हमें बेसिक प्री प्रोसेसिंग अप्लाई करनी है।
और उसके बाद हमें बैग ऑफ वर्ड्स अप्लाई करना है। आई होप आपको बैग ऑफ वर्ड्स का जो बेसिक थ्योरी है वो पता है, अगर नहीं पता है तो आप पीछे के वीडियोस देख सकते हो। उसके बाद हम इसके ऊपर दो अलग algorithms लगाएंगे, एक होगा नाइव बेस और दूसरा होगा रैंडम फॉरेस्ट, और हम रिजल्ट्स कंपेयर करेंगे और फिर ये डिस्कस करेंगे कि हम और कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं इस मॉडल को, ठीक है। सो कोड मैंने पहले से लिख रखा है, I just walk you through the code. So सबसे पहले हमने ये दोनों लाइब्रेरीज इंपोर्ट की। ये रहा हमारा डेटा सेट, मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। आ, ये रहा डेटा सेट 66 MB का है। I will give you the link. अब यहाँ पे 50,000 मूवी रिव्यूज हैं, बट, uh, मैंने कोड में सिर्फ फर्स्ट 10,000 रिव्यूज लिए हैं। उसका रीज़न ये है कि, uh, अगर मैं पूरा 50,000 लेके चल रहा था तो फिर, uh, पूरा कोड स्लो रन कर रहा था ऑब्वियसली। uh, इस वीडियो में मेरा end goal is not to teach you how to improve the accuracy of the model, बल्कि मुझे आपको text classification अलग-अलग अप्रोचेस से करके दिखाना है। दैट इज वाई, uh, मैंने डेटा थोड़ा हटा दिया है। ऑब्वियसली जब आप रियल वर्ल्ड सिनेरियो में काम करोगे, कंपनी के लिए काम करोगे, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा डेटा लेके चलना चाहोगे, ठीक है। So this is the data by the way. ये टॉप 5 रोज हैं, दो कॉलम्स हैं हमारे पास। ये पहला मूवी रिव्यू, उसका सेंटिमेंट, uh, ये चौथा मूवी रिव्यू, उसका सेंटिमेंट, ठीक है। अ, अगर आपको एक पर्टिकुलर मूवी रिव्यू देखना है तो आप उसको इस तरीके से एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। तो ये किसी मूवी का रिव्यू है एंड यू कैन सी इस मूवी के रिव्यू में ऑलरेडी हमें दिख रहा है कि प्री प्रोसेसिंग की ज़रूरत है। जहाँ तहाँ हमारे पास एच टी एम एल टैग्स हैं जो हमारे काम के नहीं हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स हैं जो अगेन हमारे काम के नहीं हैं, जो पूरा का पूरा टेक्स्ट है वो कुछ स्मॉल लेटर में है, कुछ कैपिटल लेटर में है, तो वो भी अच्छी बात नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले एक दो चीज़ें हमें करनी चाहिए, uh, before starting the pre processing. मैं देख रहा हूँ कि दोनों क्लासेस का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। तो यहाँ पे पॉजिटिव रिव्यूज 5000 है लगभग और नेगेटिव भी 5000 है, मतलब क्लास जो है वो इम्बैलेंस नहीं है। बहुत बार क्या होता है कि आपका क्लास इम्बैलेंस्ड होता है तो आपको फिर अलग ढंग से इसको हैंडल करना पड़ता है। फॉर्चुनेटली हमारे केस में ऐसा नहीं है। आई एम ऑल्सो चेकिंग कि क्या कोई ऐसा रो है जहाँ पे रिव्यू मिसिंग है या फिर सेंटिमेंट वैल्यू मिसिंग है। अगेन फॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं है। थर्ड uh, मैंने चेक किया कि कोई डुप्लीकेट रिव्यू है कि नहीं, uh, और अनफॉर्चुनेटली हमारे डेटा में 17, uh, डुप्लीकेटेड रिव्यूज हैं, तो मैंने उसको ड्रॉप कर दिया। और अब अगर आप चेक करो तो हमारे पास 0, uh, डुप्लीकेट्स हैं, ठीक है। बेसिक प्री प्रोसेसिंग में करने को तो आप बहुत चीज़ें कर सकते हो, बट सिंस हमारा एंड गोल ये नहीं है कि हम एक्यूरेसी एकदम बहुत अच्छा करके दिखाएं, तो मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें करके दे रहा हूँ जो जिसको किए बिना उतना अच्छे रिजल्ट्स नहीं आएंगे। सो मैं एच टी एम एल टैग्स हटा रहा हूँ, लोअर केस कर रहा हूँ, स्टॉप वर्ड्स हटा रहा हूँ। करने को मैं स्टेमिंग भी कर सकता था बट अभी मैंने छोड़ दिया, ठीक है। सो ये जो पूरा फंक्शन है इसका काम है टेक्स्ट के अंदर से एच टी एम एल टैग्स को हटाना। और जैसे ही मैंने ये कोड रन किया, नाउ यू कैन सी कि हमारे रिव्यूज़ में अब कोई भी एच टी एम एल टैग नहीं है, ठीक है। पहला step of pre processing. Second, मैंने पूरे के पूरे सारे रिव्यूज़ को लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया। और थर्ड, यहाँ पर मैंने क्या किया है कि सारे के सारे स्टॉप वर्ड्स को रिमूव किया है, ठीक है। ये सारा कोड मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ बिकॉज मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में ये सब कुछ बहुत डिटेल में समझाया है। अगर आपको देखना है तो आप इस प्लेलिस्ट का सेकेंड वीडियो चेकआउट करना, टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग। और अब फाइनली ये सारे ट्रांसफॉर्मेशंस करने के बाद ये रहे मेरे रिव्यूज, ठीक है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक्स और वाई अलग करेंगे। आ, ये रहा मेरा एक्स पहला कॉलम और ये रहा मेरा वाई दूसरा कॉलम, ठीक है। अब सिंस यहाँ पे वाई में पॉजिटिव और नेगेटिव इंग्लिश में लिखा हुआ है, मैं उसको लेबल इनकोड करके वन जीरो में कन्वर्ट कर दूंगा क्योंकि Machine Learning मॉडल को पॉजिटिव नेगेटिव समझ में नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया सिंपल ट्वेंटीज टू एटी के रेशो में, और मेरा जो ट्रेनिंग डेटा है उसमें अराउंड आठ हज़ार रिव्यूज़ हैं, बाकी के जो दो हज़ार रिव्यूज़ हैं वो हमारे चले गए टेस्टिंग डेटा में, ठीक है। अब यहाँ से मेन स्टेप अप्लाई होगा, आ, हम यहाँ पे बैग ऑफ वर्ड्स अप्लाई करेंगे। सो, सबसे पहले मैंने काउंट वेक्टराइजर का एक ऑब्जेक्ट बना लिया और ये रहा वो main step. C V dot fit transform function को मैंने कॉल किया और अपना रिव्यू पास कर दिया, और जो भी रिजल्ट आया उसको मैंने टू एरे में कन्वर्ट कर दिया बिकॉज स्पार्स मैट्रिक्स होता है, उसको मैंने नमपाई एरे में कन्वर्ट कर दिया और उसको मैंने यहाँ पर रखा है, ठीक है। सो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो अगर आप देखो तो मेरे पास इतने फीचर्स बने हैं। uh, नहीं, एक्चुअली ये पुराना कोड है, इसको मैं फिर से रन कर लेता हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा। 48,000 हमारे पास फीचर्स बने हैं। सो हमारी वोकेबलरी में 48,000 वर्ड्स थे, हमने सारे का सारा यूज कर लिया। उसके बाद मैंने एक Machine Learning एल्गोरिदम को कॉल किया जिसका नाम है गॉसियन नाइव बेस। अलग-अलग नाइव बेस एल्गोरिदम से मैंने गॉसियन नाइव बेस यूज किया है और यहाँ पे मैंने मॉडल को ट्रेन किया, और मॉडल को ट्रेन होने में थोड़ा टाइम लगेगा बिकॉज दस हज़ार अपने रिव्यूज हैं और 48,000 कॉलम्स हैं, तो डेटा थोड़ा बड़ा हो गया, तो it would take some time. Next is कि मैंने वाइप्रेड कैलकुलेट किया है यूजिंग द प्रेडिक्ट फंक्शन और एक्यूरेसी स्कोर निकाला है। ये सब आपने शायद पहले Machine Learning में कर रखा होगा, तो कुछ खास नई चीज़ नहीं है यहाँ पर। And you can see accuracy कुछ खास अच्छा नहीं आ रहा है, इट इज ओनली 63%।
जो कि ठीक है, मतलब हमने अपना डेटा बहुत कम कर लिया था, वन फिफ्थ, शायद उससे भी असर पड़ा है। सेकेंड रीजन हो सकता है कि एल्गोरिदम सही अप्लाई नहीं हुआ है, बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। कंफ्यूजन मैट्रिक्स अगर आप निकालो तो ये रहा confusion matrix, and you can see काफ़ी सारे आपके एरर्स हैं, ठीक है। तो दैट इज वाई आपका एक्यूरेसी स्कोर कम है, आप इसको थोड़ा और एनालाइज कर सकते हो। और सेकेंड चीज आप क्या कर सकते हो in order to improve the accuracy of your model, कि आप दूसरा एल्गोरिदम यूज कर लो। जैसे एक बहुत फेमस एल्गोरिदम है रैंडम फॉरेस्ट क्लासिफायर। मैंने इसको जब अप्लाई किया सेम डेटा के ऊपर, सब कुछ सेम है, कुछ भी अलग नहीं है, एंड यू कैन सी कि एक्यूरेसी बढ़ जाएगा। uh, ये एल्गोरिदम बेटर काम कर रहा है इस डेटा के ऊपर। Again it depends on the data, आप कुछ कह नहीं सकते। And you can see random forest is giving a very good accuracy of 84%, ठीक है। तो again it depends on the data, जैसा मैंने आपको पहले ही बोला। अब एक दो चीजें आप और कर सकते हो एक्यूरेसी को और इम्प्रूव करने के लिए, जैसे कि आप जब बैग ऑफ वर्ड्स अप्लाई करो तो rather than taking 48,000 words of your vocabulary, आप सबसे फ्रीक्वेंट 5,000, 10,000 या 15,000 वर्ड्स भी ले सकते हो। मैंने देखा है कई बारी उससे भी फ्रीक्वेंट आपका जो एक्यूरेसी है वो इम्प्रूव कर जाता है। जैसे कि यहाँ पर यू कैन सी मैंने ये पूरा फ्लो रिपीट किया है, बट इस बार मैंने मैक्स फीचर्स में 3000 डाला है, मतलब 3000 जो सबसे फ्रीक्वेंटली यूज्ड वर्ड्स हैं मेरे कॉर्पस में, मैं उनको यूज करके अपना फीचर बिल्ड कर रहा हूँ और पूरे मॉडल को ट्रेन कर रहा हूँ। और एल्गोरिदम मैंने रैंडम फॉरेस्ट लिया है क्योंकि ज़्यादा बेटर रिजल्ट दे रहा था। एंड यू कैन सी इस पूरी चीज़ को अप्लाई करने के बाद the result that I am getting is around 83%। तो 84 से थोड़ा कम है, but this model is much faster. अब और भी तरीके हैं चीज़ें इंप्रूव करने के। uh, वो ये है कि हम uh, हमारा जो एल्गोरिदम है उसका हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करें, उससे भी हमारा जो मॉडल है वो इम्प्रूव कर सकता है। I would recommend you to watch a video. ये मेरा एक वीडियो है जहाँ पे मैंने एक end to end email spam classifier बनाया है और बहुत बढ़िया एक्यूरेसी भी अचीव की है, ठीक है। मैंने खूब सारे अलग-अलग algorithms ट्राई किए, हर एल्गोरिदम के लिए हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग भी की, ठीक है। तो ये वीडियो अगर आप देखोगे तो आपको पूरा का पूरा एक NLP प्रोजेक्ट कैसे करना है यूजिंग बैग ऑफ वर्ड्स वो आपको समझ में आएगा। मैंने इसमें एंड में एक वेबसाइट में भी कन्वर्ट किया है पूरे मॉडल को और उसको हेरोकू पे डिप्लॉय भी किया है। तो ये वीडियो मैं चाहूँगा कि आप एंड टू एंड देखो और इम्प्लीमेंट करो। तो ये जो नोटबुक मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका जो कोर आइडिया है वो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो that is how you apply bag of words. एक चीज और, आप एनग्राम्स भी अप्लाई कर सकते हो।
एनग्राम्स शायद आपको याद होगा, मैंने सिखाया था बहुत अच्छे से। uh, आपको कुछ करना नहीं है बेसिकली, आपको यहाँ पे जाना है और इस पैरामीटर को फिल कर देना है। एनग्राम रेंज वन कॉमा टू करने से आप बाईग्राम्स बनाओगे। आगे का कोड बिल्कुल सेम है, मैंने यहाँ भी रैंडम फॉरेस्ट यूज किया है। एंड यू कैन सी, एक चीज मैंने आपको तब पढ़ाई थी जब मैं आपको बाईग्राम्स पढ़ा रहा था, एनग्राम्स पढ़ा रहा था, कि अगर आपका बहुत बड़ा वोकैबुलरी है तो आपके बाईग्राम्स और ज्यादा होते हैं। तो दैट इज वाई जब मैं ये मॉडल चला रहा हूँ तो देखो यहाँ पे एरर क्या आ रहा है, मेमोरी एरर आ रहा है। मेमोरी एरर में क्या बोल रहा है, अनेबल टू एलोकेट 44 जीबी, 44 जीबी डेटा उसको चाहिए है स्टोर करने के लिए, क्योंकि जो आपका वोकैबुलरी है बाईग्राम्स का वो सेवन लाख फोर्टी एट थाउजेंड है, ठीक है। वही अगर मैं इसको 3 कर दूं तो भी हमको मेमोरी एरर ही मिलेगा। एंड अगेन मेमोरी एरर आ रहा है और, और ज़्यादा हो गया। देखो मैंने आपको बताया था कि जितना आप बढ़ाते जाओगे ये एनग्राम का रेंज, आपको और ज़्यादा परम्यूटेशन में, वोकैबुलरी मिलेगी और ऑब्वियसली एरर थ्रो होगा। तो इस केस में आप क्या कर सकते हो कि यू कैन जस्ट प्रोवाइड कि मुझे सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले, आ, पाँच हज़ार, एनग्राम्स ही चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि हमने रिड्यूस कर दिया। लेट्स सी आउटपुट कैसा आ रहा है, या फिर हमें कुछ और तरीका अप्लाई करना पड़ेगा। यू कैन सी कुछ खास इंप्रूवमेंट तो नहीं है, बट अगेन आप अलग-अलग वैल्यूज ट्राई कर सकते हो। मैं एक बार आपको बाईग्राम के लिए भी रन करके दिखा देता हूँ। And you can see again कुछ खास उस तरीके का फ़ायदा हुआ नहीं, बट अगेन ये आपके डेटा पे डिपेंड करता है। uh, मुझे बस आपको दिखाना था कि आप एनग्राम्स को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि टी एफ आई डी एफ को कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है हमारे पाइपलाइन में। ओके गाइस, नेक्स्ट हम लोग, uh, T F I D F implement करेंगे हमारी पाइपलाइन में। अब T F I D F generally आप तब यूज़ करते हो जब आप किसी इंफॉर्मेशन रिट्रीवल सिस्टम को बना रहे हो, बट uh, अगर आप चाहो तो आप उसको नॉर्मल टेक्स्ट क्लासिफिकेशन वर्कफ्लो में भी यूज़ कर सकते हो, बिकॉज यू नेवर नो आपके डेटा पे कौन सा टेक, टेक्निक ज़्यादा अच्छा रिजल्ट्स दे जाए, ठीक है। तो, T F I D F, use करने में आपको बस फीचर वेक्टराइजेशन वाला जो स्टेप होता है उसमें बैग ऑफ वर्ड्स के बदले टी एफ आई डी एफ को यूज़ करना होता है। एल्गोरिदम आप जो पहले यूज़ कर रहे थे वही एल्गोरिदम आप अभी भी यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने कोड ऑलरेडी लिख रखा है, कुछ खास चेंज हुआ नहीं, सब कुछ बिल्कुल वैसा ही है, टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग बिल्कुल सेम है। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करने के बाद मैंने बस T F I D F vectorizer class को कॉल किया है और उसका ऑब्जेक्ट बना लिया है। यहाँ पे मैंने पहले से प्रोवाइड नहीं किया कि मुझे कितने वर्ड्स चाहिए मेरी वोकैबुलरी में या फिर मुझे एनग्राम्स यूज़ करना है कि नहीं। और इतना करने के बाद बस मैंने ट्रांसफॉर्मेशन करवा दिया। आ, मेरे ट्रेनिंग डेटा के ऊपर मैंने फिट ट्रांसफॉर्म को कॉल किया और टेस्ट डेटा के ऊपर मैंने ट्रांसफॉर्म को कॉल किया। और उसके बाद बस मैंने फिर से रैंडम फॉरेस्ट का एक ऑब्जेक्ट बनाया, मॉडल को ट्रेन किया, प्रिडिक्शन करवाया और एक्यूरेसी स्कोर निकाला। और यू कैन सी एक थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आया है, अ, 84.8 हो गया है, जो कि पहले 84.0 था आई गेस। सो, uh, अब इसको थोड़ा सा और इम्प्रूव किया जा सकता है आई गेस, अगर आप चाहो तो पैरामीटर्स वगैरह चेंज करके यू कैन ट्राई इट। ये कोड मैं आपको दे दूंगा, uh, आपका काम है इसके साथ एक्सपेरिमेंट्स करना और बेटर रिजल्ट्स निकालना, ठीक है। Now let's move on to the third technique, that is Word2Vec. अब गाइज Word2Vec अप्लाई करने के दो तरीके हैं। या तो आप, आ, कोई pre trained Word2Vec model use कर लो, जैसा मैंने आपको लास्ट लेक्चर में दिखाया था, या फिर आप एक Word2Vec मॉडल को ट्रेन करो ऑन योर डेटा और उसको यूज करो। सो जनरली स्पीकिंग ये आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स देगा, क्योंकि ये जो एम्बेडिंग्स बनेंगी ये आपके डेटा के अंदर जो रिलेशनशिप है उसके हिसाब से बनेंगी। आ, बस एक चीज़ आपको मेक श्योर करनी है कि यहाँ पे आपके पास इनफ डेटा हो। अगर यहाँ पे डेटा कम होगा तो फिर आ, उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा, ठीक है। अगर आप pre trained Word2Vec use कर रहे हो तो you have to make sure कि pre trained Word2Vec का जो वोकैबुलरी है और आपके डेटा का जो वोकैबुलरी है, इन दोनों में एटलीस्ट 80% वर्ड्स मैच होने चाहिए, ठीक है। ये एक good thumb of thumb of rule है जिसको फॉलो करने से आपको ढंग के रिजल्ट्स मिलेंगे। बट मैं तो बोलूंगा कि अगर आपके पास इनफ डेटा है तो अपना खुद का Word2Vec ही ट्रेन करके देख लो, ठीक है। तो मैं वही करने वाला हूँ, मैं आपको दिखाऊंगा कि अपने डेटा के ऊपर Word2Vec कैसे ट्रेन किया जाता है, ठीक है। अ, एक चीज और, अ, अभी तक हमने जो Word2Vec बनाना सीखा है उसमें क्या होता है कि हम किसी वर्ड को, हम किसी वर्ड को एक वेक्टर में कन्वर्ट करते हैं जिसमें हो सकता है 300 नंबर्स हो, बट हमने अभी तक पूरे डॉक्यूमेंट को, अ, या पूरे सेंटेंस को वेक्टर में कन्वर्ट करना नहीं सीखा। तो वो कैसे होता है मैं आपको जल्दी से बताता हूँ। लेट्स से मेरे पास एक, अ, सेंटेंस है, आई लव CampusX, ठीक है, और मेरे पास इंडिविजुअली इन तीनों वर्ड्स के 300 डायमेंशनल वेक्टर्स हैं। अब मुझे इस पूरे सेंटेंस का बनाना है, तो यहाँ पे मैं एक टेक्निक यूज करूंगा जिसको बोला जाता है एवरेज Word2Vec। सो मैं क्या करूंगा, सिंस ये तीनों के तीनों, अ, वर्ड्स का 300 डायमेंशनल वेक्टर्स मेरे पास हैं, मैं उन तीनों को ऐड कर दूंगा, ठीक है। सिंस ये वेक्टर्स हैं, वेक्टर एडिशन हो जाएगा, मतलब अगर दो दो नंबर का होता, ये तीनों अगर 300 के बदले 2 डायमेंशन में होते तो तीनों का ही फर्स्ट वाला ऐड हो जाता, और तीनों का ही सेकंड वाला ऐड हो जाता और मुझे एक नया वेक्टर मिलता जिसमें अगेन दो डायमेंशन होते। तो सिमिलरली यहाँ पर एक नया वेक्टर मुझे मिलेगा जिसमें अगेन 300 वेक्टर्स होंगे और मैं उन सबको फिर थ्री से डिवाइड कर दूँगा क्योंकि मुझे एवरेज चाहिए, ठीक है। और जैसे ही मैं ये पूरा ऑपरेशन कर लूँगा तो इस पूरे सेंटेंस के लिए मुझे एक वेक्टर मिल जाएगा जिसमें देयर वुड बी 300 नंबर्स, ठीक है। तो यही सेम टेक्निक मैं यूज करने वाला हूँ। एक कोड मैंने लिख रखा है इसके लिए। सो ये सेम डेटा सेट है, IMDb वाला डेटा सेट है ये। और मैं यहाँ पे भी मैं क्या कर रहा हूँ कि फर्स्ट टेन थाउजेंड रिव्यूज को लेके चल रहा हूँ। ऑल्दो जब आप अपने मशीन पे करो तो मेक श्योर आप पूरे डेटा के ऊपर करो, जितना ज्यादा डेटा उतना अच्छा। uh, शुरू वाले सारे स्टेप सेम है। यहाँ भी मैंने ड्रॉप डुप्लीकेट्स लगा दिया क्योंकि सेवनटीन रिव्यूज डुप्लीकेटेड थे। एच टी एम एल टैग्स को रिमूव करने का कोड, लोअर केस करने का कोड और स्टॉपवर्ड्स रिमूव करने का कोड, ये सब तो आपको चलाना ही है। उसके बाद मैंने क्या किया, आ, ये कुछ लाइब्रेरीज मैंने इंपोर्ट की और ये वाला कोड अगर आपको याद होगा मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया है पूरा। आ, हम क्या कर रहे हैं, हम बेसिकली अपने रिव्यूज को, बेसिकली पूरा जो मेरा टेक्स्ट है उसको सेंटेंस टोकनाइज कर रहे हैं और उसको प्री प्रोसेस कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम अपना मॉडल बना रहे हैं। यहाँ पे जो मेरा वेक्टर बनेगा वो हंड्रेड उसका डायमेंशन होगा क्योंकि बाय डिफॉल्ट हंड्रेड रहता है जेनसिम में। उसके बाद हमने वोकैबुलरी बिल्ड की और उसके बाद यहाँ पे हमने मॉडल को ट्रेन कर लिया, ठीक है। सो इस पॉइंट पे मेरे पास मेरा trained word to vec model है। अब बस मुझे क्या करना है कि मुझे अपने सारे के सारे रिव्यूज को वेक्टर में कन्वर्ट करना है। अभी मेरे पास वर्ड्स का वेक्टर है, अब मुझे रिव्यूज का वेक्टर क्रिएट करना है। तो वही फंक्शन मैंने यहाँ पे लिख रखा है। टोटल मिला के मेरे पास थर्टी वन थाउजेंड वर्ड्स हैं मेरे वोकैबुलरी में। सो मैंने क्या किया, मैंने ये कोड लिखा है, बहुत ही सिंपल सा कोड है एक्चुअली, आप एक बार रीड आउट करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर यू कैन सी मैं मीन कैलकुलेट कर रहा हूँ। सो बेसिकली जो मैंने एवरेज Word2Vec बताया उसी को लिखने का ये कोड है। और यहाँ पर यू कैन सी मैंने जब फर्स्ट रिव्यू को पास किया तो ये फर्स्ट रिव्यू को उसने पूरा का पूरा रिव्यू को वेक्टर में कन्वर्ट कर दिया जिसमें हंड्रेड डायमेंशन हैं, ठीक है। और उसके बाद मैंने क्या किया, एक एक करके सारे रिव्यूज को निकाला और इस फंक्शन में भेजता चला गया। और ये अब मेरा कोड अभी रन हो रहा है क्योंकि थोड़ा टाइम लेगा ये वाला प्रोसेस, क्योंकि there are around ten thousand reviews. तो सभी को हम पहले नंबर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, फिर मीन कैलकुलेट कर रहे हैं, तो टाइम लगेगा। And you can see guys ये लूप कंप्लीटली रन हो गया है। अब मेरे पास जो मेरा x है उसको मैंने एक्सप्लिसिटली numpy एरे में कन्वर्ट कर दिया। और एंड यू कैन सी ये जो शेप है numpy एरे का वो है नाइन नाइन एट थ्री, जितने मेरे रिव्यूज हैं कॉमा हंड्रेड, हर रिव्यू को मैंने हंड्रेड डायमेंशनल वेक्टर में कन्वर्ट कर दिया। I can in fact show it to you. ये मेरा फर्स्ट रिव्यू का वेक्टर है जिसमें हंड्रेड नंबर्स हैं। उसके बाद मैंने लेबल एनकोडर को कॉल करके मेरे y को कन्वर्ट कर दिया इनटू नंबर्स।
सो इस पॉइंट पे अगर आप देखो तो y is not defined. Just one second. So what I'll do is I will write, in fact, I'll run this code and now I have y जिसमें पॉजिटिव नेगेटिव के बदले वन ज़ीरो लिखा हुआ है। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया मैंने और यहाँ पर what we can do is instead of Gaussian naive Bayes, क्योंकि इससे उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा था, we can have random forest, random forest classifier. Let's create an object of random forest classifier. Let's call it RF. Let's call RF RF और इसको हम लोग रन कर देते हैं। uh, अच्छी बात यह है कि सिंस हंड्रेड डायमेंशन ही है हमारा एरे uh, जो है, हमारा जो वेक्टर है, तो जल्दी से रिजल्ट आ जाएगा। And you can see result हमारे सामने है। सेवेंटी सिक्स परसेंट का एक्यूरेसी आ रहा है। uh, उतना अच्छा नहीं आ पाया, उसका एक रीज़न ये है कि हमने पूरा डेटा यूज़ नहीं किया। अगर हम पूरा डेटा यूज़ करते हैं हमारे Word2Vec मॉडल को ट्रेन करने के लिए, तो जो एम्बेडिंग्स बनती वो शायद और अच्छी होती और, और अच्छा रिजल्ट दे सकती थी। सेकंड ऑप्शन ये था कि हम प्री ट्रेन्ड वाला यूज़ करते गूगल का, uh, वो भी एक ऑप्शन था, वो आप लोग ट्राई करके देखना। But yeah this is the way to do Word2Vec text classification. So lastly guys, मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल एडवाइस देता हूँ। uh, मैंने मल्टीपल प्रोजेक्ट्स बिल्ड कर रखे हैं टेक्स्ट uh, क्लासिफिकेशन के ऊपर, और बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल टिप्स दे रहा हूँ और कुछ नहीं। सबसे पहला टिप ये है कि uh, आपको क्या करना चाहिए कि ऑनसॉम्बल टेक्निक्स यूज करनी चाहिए। Even if you are getting good results with naive Bayes type का algorithm, ensemble techniques, stacking type की चीजें यूज करने से आपको कभी-कभी बेटर रिजल्ट मिल जाता है, ठीक है। सेकंड इज कि ह्यूरिस्टिक फीचर्स यूज करने चाहिए। मैंने आपको बता रखा है कि ह्यूरिस्टिक फीचर्स क्या होते हैं। अ, ये बेसिकली हैंडमेड फीचर्स होते हैं जो डोमेन एक्सपर्ट्स बनाते हैं। बेसिकली अगर आपने खूब स्टडी कर लिया अपने डेटा को तो आप खुद से भी कुछ फीचर्स बना सकते हैं। इट्स नॉट नेसेसरी कि आप सिर्फ फीचर Engineering के ऊपर डिपेंड करो, ठीक है। दोनों का कॉम्बिनेशन ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। थर्ड, अ, सीधे एक्साइटेड होके डीप लर्निंग यूज, यूज करने मत कूद जाओ, ठीक है। Deep learning is useful but हमेशा नहीं होता ऐसा। अ, अगर आप Machine Learning से स्टार्ट करोगे तो एक चीज मैंने नोटिस किया है कि आपको, अ, थोड़ा ज्यादा अच्छे से समझ होता है, डेटा के बारे में, प्रॉब्लम के बारे में। डीप लर्निंग में फीचर Engineering वाला स्टेप ही खत्म हो जाता है, तो फिर उतना समझ में नहीं आता कि इंटरनली क्या चल रहा है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि Machine Learning वाला मॉडल ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे देता है डीप लर्निंग के कंपैरिजन में, तो Machine Learning से स्टार्ट करो, फिर ग्रेजुअली डीप लर्निंग पे मूव करो। एक और प्रॉब्लम क्या है, अगर आप डायरेक्टली डीप लर्निंग पे मूव कर जाओगे तो क्या हो सकता है कि आ, हो सकता है कि थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हो जाए मॉडल के ऊपर, थोड़ा सा बेटर रिजल्ट आपको मिल जाए, बट वो थोड़ा सा बेटर इज नॉट सफिशिएंट, क्योंकि डीप लर्निंग यूज करना खुद ही बहुत टेंशन का काम है, मॉडल को इम्पोर्ट करना, उसको सर्वर पे डालना बहुत हेक्टिक है। तो ज़्यादातर टाइम यू शुड ट्राई कि आप Machine Learning से चीज़ें सॉल्व करने का ट्राई करो, ठीक है। Fourth is always make sure कि आपके पास इम्बैलेंस्ड डेटा सेट ना हो। इम्बैलेंस्ड डेटा सेट का मतलब एक क्लास दूसरे क्लास से ज़्यादा हो, जैसे येस है 80% और नो है 20%, तो इस तरह के सिनेरियो में आपको बढ़िया रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो प्लीज मेक श्योर आप डेटा को बैलेंस करो, नहीं तो आपको कुछ टेक्निक लगा करके इम्बैलेंस डेटा को हैंडल करना पड़ेगा बाद में। एंड दैट्स इट गाइस. ये तीन चार टेक्निक्स और एडवाइस अगर आप फॉलो करोगे तो आप बेटर कर पाओगे। फिफ्थ और last advice would be to solve as many projects as you can. जितने प्रोजेक्ट्स आपको मिल रहे हैं यूट्यूब पे, प्लीज़ ट्राई करो उसको सॉल्व करने का। मेरे प्रोजेक्ट प्लेलिस्ट में भी एक दो प्रोजेक्ट्स हैं टेक्स्ट classification के ऊपर, तो आप उनको सॉल्व करो और भी नए नए डेटा सेट्स के ऊपर ट्राई करो प्रोजेक्ट सॉल्व करने का। जितना प्रोजेक्ट सॉल्व करोगे उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा और उतना अच्छा आप आगे प्रोजेक्ट्स को हैंडल कर पाओगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ रही है।
So that was the video guys. छोटा वीडियो था, I know, uh, बहुत सारी चीज़ें हमने पहले भी कवर कर रखी थी, इसलिए बहुत ज़्यादा था नहीं इसमें पढ़ाने के लिए, बट जो भी था हमने कवर किया। अब तीन बड़े टॉपिक्स बच गए। So parts of speech tagging बचा हुआ है, नेम्ड एंटिटी रिकॉग्निशन बचा हुआ है और टॉपिक मॉडलिंग बचा हुआ है। ये तीनों टॉपिक्स हम लोग जल्दी से जल्दी कवर करेंगे, इफ़ पॉसिबल इसी मंथ में, ठीक है। uh, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, ठीक है। That's it from my side, thanks for watching, bye.